ओम शांति। 26 मार्च 2024 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, सतो प्रधान बन विश्व का मालिक बनना है। सतो प्रधान बनने के लिए आज कुछ धारणाओं पर अटेंशन देंगे और याद के ऊपर अटेंशन देंगे। बाबा ने कहा सतो प्रधान बनने की मंजिल बहुत भारी है, इसलिए कुछ धारणाएं अपनी बुद्धि में रखेंगे। आपस में भाई भाई की दृष्टि रखनी है। झरमुई झगमुई में टाइम वेस्ट नहीं करना है। दूसरों की गलतियां नहीं देखनी है, खामियां नहीं देखनी है। इसके लिए बाबा ने कहा आपस में रूहानी प्यार रखना है, स्वभाव बहुत मीठा रखना है, झरमुई झगमुई नहीं करनी है, मतभेद में नहीं आना है, अपनी स्थिति को अडोल रखना है, अपने लक्ष्य को स्मृति में रखना है कि हमें सतो प्रधान बनना ही है। अपने मुंह मियाँ मिट्ठू नहीं समझना है, मतलब कि अपनी तारीफ खुद नहीं करनी है। श्रीमत पर चलकर विश्व की बादशाही लेनी है, ये लक्ष्य को स्मृति में रखना है। श्रीमत को याद रखेंगे सारा दिन तो अपने आप आत्मा संकल्प, बोल, कर्म, चलन में पवित्रता की धारणा करेगी तो सतो प्रधान बनती जाएगी। तो ये धारणाएं आज स्मृति में रखेंगे। दूसरी विधि बताई याद। बाबा ने कहा ये याद एक यात्रा है, जितना तुम याद की यात्रा में रहेंगे उतना ही सतो प्रधान बनते जाएंगे। तो आपकी याद अव्यभिचारी होनी चाहिए। एक बाप के सिवाय कोई और की याद ना आए। एक बाप के प्यार में, एक बाप के साथ लटके रहना है, चटके रहना है। अर्थात मीठा बाबा है, उसके प्यार में अपनी मन और बुद्धि को एकाग्र करना है। इसकी जो विधि बताई तो बाबा ने कहा तुम विदेही हो। जब हम देह से न्यारे होते हैं, विदेही बनते हैं, तो मन और बुद्धि को बाप पर एकाग्र कर सकते हैं। देह भान में आने से बाप की याद भूल जाती है। जितना हम विदेही बनकर बाप को याद करेंगे तो बाबा के गुण आत्मा के अंदर आ जाएंगे और हम भी बाप समान गुणवान बनते जाएंगे।
और जब भी समय मिले तो बाबा की महिमा को बुद्धि में, स्मृति में लाते रहना है कि बाबा बीज रूप है, ज्ञान का सागर है, शांति का सागर है। तो बाबा के संबंध भी स्मृति में आते रहेंगे क्योंकि हम यात्रा पर हैं। पिता के संबंध से बादशाही मिलती है, टीचर बनकर के वो पढ़ाई पढ़ाते हैं जिससे ऊंच पद मिलता है, सतगुरु बनता है तो हमें पावन बनाते हैं। तो इस तरह याद की यात्रा में सारा दिन रहकर आत्मा को सतो प्रधान बनाने का लक्ष्य रखना है। इसी के आधार पर ही हम बाबा ने कहा कि ज्ञान का मनन चिंतन भी करेंगे तो भी बाबा की याद रहेगी, क्योंकि चक्र को बुद्धि में फिराते रहना है। आदि में राम राज्य था, एक धर्म था, सभी सुखी थे, दैवी गुण वाले थे। मध्य में रावण राज्य आया, देह अभिमान आया, एक दूसरे को दुख दिया, गिरती कला होती आई। तो संगम पर बाबा आकर के फिर से हमें पुरुषोत्तम बनाते हैं, हमारी चढ़ती कला होती है, हम ब्राह्मण ही जाकर के फिर देवता बनते हैं। तो ये स्मृतियों को इमर्ज करते हुए फिर हमें सेवा भी करनी है। सबको मूल बात यही बतानी है कि ये दुनिया तमो सतो प्रधान थी, तमो प्रधान कैसे बनी, कैसे हम पूजा पूज्य थे, फिर हम पुजारी कैसे बने। तो इसका विचार सागर मंथन करके इसके ऊपर सेवा करनी है। ओम शांति।